दिल्ली के मुख्य मंत्री अर्विंद केजरिवाल ने रविवार को वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरी आम आदमी पार्टी के विधायकों को संबोह दित किया इस मौके पर उन्होंने चितावनी दी कि आप नेता पुलिस और अन्य अधिकारियों को परिशान करने डराने और धमकाने के लिए पद का दुरुपयोग न करें उन्होंने कहा कि सोशल मीडिया पर देख रहा हूँ कि हमारे कुछ सहयोगी कारयालेओं का दौरा कर रहे हैं कृपया किसी से दुर विवहार मत कीजिए मैं देख रहा हूँ सोशल मीडिया पर हमारे कई MLA साथी विधायक लोग इंस्पेक्शन कर रहे हैं वह बहुत अच्छी बात है मुझे बेहत खुशी है आप लोग अस्पिताल में जा रहे हो लोकल स्कूल में जा रहे हो लोकल तैसीरदार के दफ्तर में जा रहे हो जाओ खूब जाओ बहुत अच्छी बात है यही करना है अपने को एक ही चीज का ध्यान रखो बत्तमीजी मत करो मैंने देखा एक बंदा किसी थानेदार को कह रहा है तन्नू उल्ट उठा टांग दे आंगा ये भाशा हमें शोभा नहीं देती ये कहनी की क्या जरूरत है अब तो तुम विधायक बन गए अब तो मुख्य मंत्री तुम्हारा है अब तो मंत्री तुम्हारे है तुम चाहो तो दो मिनट में उनको पुठा टांग सकते हो जिस दिन टांगने की जाब तो तुम्हारे पास कलम की ताकत है कलम की ताकत से कुछ भी कर सकते हो कहने की क्या जरूरत है अपने मूँ से हमें सब की इज़त करनी है सब की इज़त करनी है विरोधियों की इज़त करनी है विपक्षियों की इज़त करनी है सारे करमचारियों की इज़त करनी है और ये करमचारी दोशी नहीं है कोई डॉक्टर दोशी नहीं है सरकारी अस्पताल का सरकारी स्कूल का कोई टीचर दोशी नहीं है अभी तक सिस्टम ही आसा था सारा सिस्टम खराब था बता देगी पार्टी के एक नेता का वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है जिसमें नेता जी ऐसे चों को धमकी देते नज़रा रहे थे को उल्टा लटका देगा अब इसे लेकर अर्विंद केच्रिवाल ने पार्टी के विधायकों को नसीहत दी है दिल्ली के मुख्य मंत्री ने कैबिनेट में जगे पाने से वंचित विधायकों की नाराजगी को लेकर कहा कि मंत्री पद किसी का अधिकार नहीं है जिन्हें जिम्मेदारी दी गई है उन्हें योगिता साबित करनी होगी मैंने सुनाएं कि कुछ विधायक अपने जो मंत्री नहीं बन पाई वो दुखी है हमारी 92 सीटे आई है मंत्री 17 ही बनेंगे ऐसा नहीं है कि जो विधायक मंत्री नहीं बने हैं वो किसी से कम है पंजाब के लोगों ने एक-एक हीरा चुन के भेजा है इस बार एक-एक हीरा है आप लोग एक-एक हीरा हो हर एक में बड़ी अच्छे-च्छे लियाःत है लेकिन हम ये 92 लोगों की 92 लोगों की एक team की तरह काम करना है अगर हम टीम बनके काम करेंगे, अपना स्वार्थ छोड़ देंगे, अपनी इच्छाएं छोड़ देंगे, अपनी एंबिशन्स छोड़ देंगे, पंजाब की तरक्की होगी, पंजाब खूब आगे बढ़ेगा और अगर हमारी एक एक आदमी की इच्छाएं आगे आगे, मोह आगे आगे, लालच आगे आगे, मेरे को ये क्यों नहीं मिला जी, मेरे को वो चेर्मेनी क्यों नहीं मिली जी, मेरे को ये विभाग क्यों नहीं मिला जी, मेरे को मंत्री क्यों नहीं मिला जी, अगर हम सारे कारी पैसे लेने में जिजक रहे हैं सिपाहियों ने खाना खरीदना शुरू कर दिया है उन्होंने पंजाब के मुख्य मंत्री की तारीफ करते हुए कहा कि मान साहब आपने कमाल कर दिया पूरे देश में आपकी चर्चा हो रही है झाल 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 झाल